नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज हम करने जा रहे हैं UGC NET परीक्षा जून 2006 हिंदी का द्वितीय हल प्रश्न पत्र। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय भाषाओं को भारतीय संविधान की किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अष्टम। भारतीय संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक राजभाषा का संविधान में प्रावधान किया गया है तथा संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा की मान्यता प्रदान की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीम नियम किस भाषा की ध्वनियों से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है option number A, German. Next question है, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका राइट आंसर है option number D, Wardha. Mahatma Gandhi अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय की स्थापना 1936 में वर्धा में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खड़ी बोली का प्रयोग सबसे पहले किस पुस्तक में हुआ? तो इसका राइट आंसर है option number D, Prem Sagar. खड़ी बोली का सर्वप्रथम प्रयोग लल्लू लाल द्वारा कृत प्रेम सागर 1810 ईस्वी में हुआ है। Lallu Lal Fort William College Calcutta के प्राध्यापक थे। इन्होंने आगरा में एक प्रेस खोला जिसका नाम संस्कृत प्रेस था, जबकि सुख सागर मुंशी सदासुख लाल नियाज की प्रमुख रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्टि मार्ग का आधार ग्रंथ कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है option number C, Shrimad Bhagavat. पुष्टि मार्ग का आधार ग्रंथ श्रीमद् भागवत है। पुष्टि मार्ग की स्थापना वल्लभाचार्य ने चौदह सौ अठहत्तर से पंद्रह सौ तीस ने किया है। पुष्टि मार्ग भक्ति में तीन प्रकार के मार्ग, जीव तथा भक्त होते हैं, जो इस प्रकार हैं। मार्ग है मर्यादा मार्ग, जिसे वैदिक मार्ग भी कहते हैं, प्रवाह मार्ग लौकिक सुख मार्ग कहते हैं इसको, पुष्टि मार्ग इसे भक्ति मार्ग कहते हैं। जीव है मर्यादा जीव, प्रवाह जीव, पुष्टि जीव और भक्त है मर्यादा भक्ति, प्रवाह भक्ति और पुष्टि या शुद्ध भक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के आदिकाल का अभिनव जयदेव किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विद्यापति को। हिंदी साहित्य के आदिकाल का अभिनव जयदेव विद्यापति को कहा जाता है। विद्यापति को कवि शेखर, कवि कंठार, नव कवि शेखर, खेलन कवि, दशावधान, पंचानन, मैथिल कोकिल, कवि रंजन आदि नामों से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, तुलसीदास।
गोस्वामी तुलसीदास की रचनाएं एवं उनकी भाषा इस प्रकार है। ब्रज भाषा में जो इनकी रचनाएं हैं वो है वैराग्य संदीपनी, कृष्ण गीतावली, गीतावली इसे पदावली रामायण भी कहते हैं, विनय पत्रिका को राम गीतावली भी कहते हैं, दोहावली और कवितावली। कवितावली को हनुमान बाहुक भी कहा जाता है। अवधी भाषा की प्रमुख रचना है रामाज्ञा प्रश्नावली, रामलला नश्चु, जानकी मंगल, रामचरितमानस, पार्वती मंगल और बरवे रामायण। सूरदास की रचनाएं हैं सुरसागर, सुरसरावली, साहित्य लहरी। मीराबाई की प्रमुख रचनाएं हैं गीत गोविंद की टीका, नरसी जी का मायरा, राग सोरठा, राग गोविंद, मल्हार राग, सत्यभामा नुरुसन, मीरा की गरबी, रुक्मणी मंगल। रसखान की प्रमुख रचनाएं हैं सुजान रसखान, प्रेम वाटिका, दान लीला, अष्टयाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवत जात पन्हैया टूटी बिसरी गयो हरिनाम, यह पंक्ति किस कवि की है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कुंभन दास की। निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर हंसी समुझाए सोह दे बुझती सांच न हासी, यह पंक्ति सूरदास की है। नव मरकत मणि श्याम कनक मणिगम ब्रजबाला, वृंदावन को रिझी मनहु परहाई माला, यह पंक्ति जो है नंददास की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंदन को रंग फीको लगे झलके अति अंगनी चारु गोराई, ये पंक्ति किस कवि की है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मतीराम। कुंदन को रंग फीको लगे झलके अति अंगनी चारु गोराई, यह पंक्ति मतीराम की है। सोहत ओढ़े पीठ पतल सॉरी पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप परयो प्रभात, यह पंक्ति बिहारी की है। शिवा को बखानों की बखानो छत्रसाल को, यह पंक्ति भूषण की है। अविधा उत्तम काव्य है मध्य लक्षणा लेन, अधम व्यंजना रस विरस उल्टी कहत नवीन, यह पंक्ति जो है देव की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंत्री नाद कवित रस सरस राग रति रंग, अन बूढ़े बूढ़े तीरे जे बूढ़े सब अंग, इस दोहे में कौन सा अलंकार है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी विरोधाभास। विरोधाभास अलंकार की परिभाषा है, जहां विरोध न रहने पर भी विरोध का आभास हो वहां विरोधाभास अलंकार होता है। जैसे तंत्री नाद कवित रस सरस राग रति रंग, अनबूढ़े बूढ़े तीरे जे बूढ़े सब अंग।
दृष्टांत अलंकार की परिभाषा है, जहाँ उपमेय और उपमान के साथ उपमान के साधारण धर्म का बिंब प्रतिबिंब भाव दर्शित किया जाए तथा वाचक शब्द का उल्लेख न हो, वहाँ दृष्टांत अलंकार होता है। जैसे पगी प्रेम नंदलाल के हमें न भावत भोग, मधुप राजपद पाए के भीख न मांगत लोग। उपमा अलंकार की परिभाषा है, जब एक ही वाक्य में उपमेय और उपमान का सादृश्य अथवा साम्य प्रतिपादित किया जाए और विपरीत धर्म की कोई चर्चा न हो, वहाँ उपमा अलंकार होता है। जैसे पीपर पात सरिस मन डोला। रूपक अलंकार की परिभाषा है, जहाँ उपमेय और उपमान में भेद रहित आरोप किया जाता है, वहाँ रूपक अलंकार होता है। जैसे उदित उदय गिरिमंच पर रघुवर बाल पतंग, विकसेउ संत सरोज वन हर्षे लोचन भृंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिम किरीटनी किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, माखनलाल चतुर्वेदी की। माखनलाल चतुर्वेदी की प्रमुख रचनाएं हैं हिम किरीटनी, हिम तरंगिनी, माता समर्पण। बालकृष्ण शर्मा नवीन की काव्य रचनाएं हैं कुकुम, रश्मि रेखा, अपलक, कवासी, हम विषपाई, जन्म के विनोबा सतवन, उर्मिला। अयोध्या सिंह उपाध्याय की काव्य रचनाएं हैं कृष्ण शतक, रसिक रहस्य, प्रेमा बुभारिधि, प्रेम प्रपंच, प्रेमाभु प्रश्नव, प्रेमाभु प्रवाह, प्रिय प्रवास, चोखे चौपदे, फूल पत्ते, चुभदे चौपदे, पदम प्रसून, बोलचाल, रस कलश, परिजात, कल्पलता, ग्रामगीत, हरिओध सतसई, बैठे ही वनवास, मर्म स्पर्श। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आह वेदना मिली विदाई किस नाटक के गीत की पंक्ति है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, स्कंदगुप्त। ये सारे नाटक जो हैं जयशंकर प्रसाद के हैं। नाटक के गीत या पंक्ति है आ वेदना मिली विदाई, यह स्कंदगुप्त नाटक में से है। यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वालामुखी है, यह चंद्रगुप्त नाटक में से है और यह कार्नेलिया और सुभाषिनी का संवाद है। हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारते, यह स्कंदगुप्त नाटक में से समवेत गायन है। अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन होता है, यह स्कंदगुप्त नाटक में स्कंदगुप्त का आत्मकथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारिका पत्रिका का संपादन इनमें से किसने नहीं किया? तो इसका राइट आंसर है option number C, Rajendra Yadav.
सारिका पत्रिका जिसका प्रकाशन दिल्ली मुंबई से होता था, उसके संपादकों में चंद्रगुप्त विद्यालंकार, मोहन राकेश तथा कमलेश्वर शामिल थे, जबकि राजेंद्र यादव ने हंस का पुनर्प्रकाशन दिल्ली मासिक पत्रिका का संपादन किया। हंस का प्रारंभिक स्थापना प्रेमचंद ने 1930 में बनारस में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कछुआ धर्म किस विधा की रचना है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, निबंध। कछुआ धर्म तथा मारेसी मोही कुंठाव नामक शीर्षक से चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने महत्वपूर्ण निबंध लिखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए लड़की किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर है option number D, Krishna Sobti की। कृष्णा सोबती की कहानियां हैं बादलों के घेरे, सिक्का बदल गया, यारों के यार, तीन पहाड़, ए लड़की। मैत्रेयी पुष्पा की कहानियां हैं चिन्हार, ललमनिया, गोमा हंसती है, जवाबी कागज। मनु भंडारी की कहानियां हैं मैं हार गई, यही सच है, एक प्लेट सैलाब, तीन निगाहों की एक तस्वीर, रानी माँ का चबूतरा, गीत का चुंबन, त्रिशंकु, बंद दरवाज बंद दराजों के साथ। ममता कालिया की कहानियां हैं छुटकारा, सीट नंबर छः, एक अदद औरत, प्रतिदिन, उसका यौवन, बोलने वाली औरत, जांच अभी जारी है, मुखौटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चॉकलेट उपन्यास किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर है option number B, Pandey Bechan Sharma Ugra की। पांडे बेचन शर्मा उग्र के उपन्यास हैं चंद हसीनों के खतूत, दिल्ली का दलाल, बुधवा की बेटी, शराबी, सरकार तुम्हारी आंखों में, चॉकलेट, जी जी जी, फागुन के दिन चार, जुहू। ऋषभ चरण जैन के उपन्यास हैं पैसे का साथी, दिल्ली का व्यभिचार, वैश्यापुत्र, मास्टर साहब, सत्याग्रह, रहस्यमयी, दिल्ली का कलंक, चंपाकली, हिज हाइनेस, मयखाना, दुराचार के अड्डे, तीन के। आचार्य चतुरसेन शास्त्री के उपन्यास हैं हृदय की परख, हृदय की प्यास, अमर अभिलाषा, व्यभिचार, आत्मदाह। इलाचंद्र जोशी के उपन्यास हैं घृणामयी, सन्यासी, पर्दे की रानी, प्रेत और छाया, निर्वासित, मुक्तिपंथ, सुबह के भूले, जिप्सी, जहाज का पक्षी, ऋतु चक्र, भूत का भविष्य, कवि की प्रेयसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शकुंतला की अंगूठी के नाटककार हैं? तो इसका राइट आंसर है option number A, Surendra Verma.
सुरेंद्र वर्मा के नाटक हैं द्रौपदी, सेतुबंध, नायक खलनायक विदूषक, सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक, आठवां सर्ग, छोटे सैयद बड़े सैयद, एक दूनी एक, शकुंतला की अंगूठी, कैद ए हयात। रमेश बख्शी के नाटक हैं देवयानी का कहना है, तीसरा हाथी, वामाचार, यादों के घर और कसे हुए तार। शंकर शेष के नाटक हैं फंदी, घरौंदा, एक और द्रोणाचार्य, अरे मायावी सरोवर, रक्तबीज, बंधन अपने अपने चेहरे, कोमल गांधार, पोस्टर, खजुराहो का शिल्पी, बिन बाती के दीप, आधी रात के बाद। प्रभाकर श्रोत्रिय के नाटक हैं इला, सांच कहूँ तो, फिर से जहाँ पना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काव्यानुभूति की जटिलता चित्त वृत्तियों की संख्या पर निर्भर नहीं बल्कि संवादी विसंवादी वृत्तियों पर वृत्तियों के द्वंद्व पर आधारित है। यह कथन किसका है? तो इसका राइट आंसर है option number A Ramchandra Shukla का। रसात्मक शब्दार्थ ही काव्य है और उसकी छंदोमयी विशिष्ट विद्या आधुनिक अर्थ में कविता है। यह कथन जो है डॉक्टर नगेंद्र का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोजाइनस के अनुसार उदांत का प्रमुख स्रोत क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए विचार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्र का चक्का हो जाना किस ध्वनि प्रवृत्ति का उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी समीकरण। चक्र का चक्का हो जाना ध्वनि के समीकरण प्रवृत्ति का उदाहरण है। जब किसी शब्द का ध्वनि परिवर्तन होता है तो एक नवीन ध्वनि के साथ नया शब्द उत्पन्न होता है। यह प्रवृत्ति ध्वनि के समीकरण प्रवृत्ति का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालक्रम की दृष्टि से सही अनुक्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मतवाला, कल्पना, सारिका, पहल। मतवाला पत्रिका का प्रकाशन वर्ष है 1923, संपादक महादेव प्रसाद सेठ, प्रकार साप्ताहिक, स्थान कलकत्ता। कल्पना जो है इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनचास, संपादक आर्येंद्र शर्मा, प्रकार द्वैमासिक, स्थान हैदराबाद। सारिका जो है इसका संप, इसके संपादक हैं चंद्रगुप्त विद्यालंकार, कमलेश्वर, मोहन राकेश, स्थान जो है दिल्ली मुंबई। पहल 1960, संपादक ज्ञानरंजन, प्रकार त्रैमासिक, स्थान जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाशन काल की दृष्टि से कौन सा अनुक्रम सही है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी परख, सुनीता, त्यागपत्र, सुखदा।
जैनेन्द्र के उपन्यासों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम है। परख उन्नीस सौ उनतीस, सुनीता उन्नीस सौ चौंतीस, त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतीस, कल्याणी उन्नीस सौ उनतालीस, सुखदा उन्नीस सौ बावन, विवर्त उन्नीस सौ तिरपन, व्यतीत उन्नीस सौ तिरपन, जयवर्धन उन्नीस सौ छप्पन, मुक्तिबोध उन्नीस सौ पैंसठ, अनंतर उन्नीस सौ अठासठ, अनाम स्वामी उन्नीस सौ चौहत्तर, दशार्क उन्नीस सौ पचासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखकों का कालक्रमानुसार सही क्रम क्या है? इसका राइट आंसर है option number D, Mishra Bandhu, Ramchandra Shukla, Ramkumar Verma, Hazari Prasad Dwivedi. Next question है, कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित नाटकों का सही अनुक्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर है option number A, Sanyogita Swayamvar, Chandragupta, Sindoor की होली, कोणार्क। संयोगिता स्वयंवर जो है इसका प्रकाशन वर्ष अठारह सौ छियासी, नाटककार लाला श्रीनिवास दास, चंद्रगुप्त 1928, नाटककार जयशंकर प्रसाद, सिंदूर की होली 1934, नाटककार लक्ष्मी नारायण मिश्र, कोणार्क उन्नीस सौ इक्यावन, नाटककार जगदीश चंद्र माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उसने कहा था, कफन, रोज, यही सच है। उसने कहा था, इसका प्रकाशन वर्ष 1915, कहानीकार चंद्रधर शर्मा गुलेरी, कफन 1936, कहानीकार प्रेमचंद, रोज कहानीकार अज्ञेय, यही सच है 1966, कहानीकार मनु भंडारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालक्रम की दृष्टि से आत्मकथा के निम्नलिखित खंडों का सही अनुक्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर, बसेरे से दूर, दस द्वार से सोपान तक। ये सभी आत्मकथाएं हालावाद के प्रवर्तक तथा छायावादी कवि हरिवंश राय बच्चन की हैं। पहली है क्या भूलूं क्या याद करूं, दूसरी है नीड़ का निर्माण फिर, तृतीय है बसेरे से दूर, चतुर्थ है दस द्वार से सोपान तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर है option number D, Bharat Bharati, Pallav, Anamika, Deepshikha. Bharat Bharati जो है इसका प्रकाशन वर्ष 1912, रचनाकार मैथिली शरणगुप्त, पल्लव 1928, सुमित्रा नंदन पंत, अनामिका 1938, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, दीपशिखा 1942, महादेवी वर्मा। अनामिका नवीन का प्रकाशन उन्नीस सौ अठतीस ईस्वी में हुआ था। भारत भारती 1912 लिखने पर महात्मा गांधी ने मैथिली शरणगुप्त को राष्ट्रकवि की उपाधि दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर है option number A, Hindi Navratna, Dev और बिहारी, बिहारी और देव, बिहारी का नया मूल्यांकन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित काव्य शास्त्रीय ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, काव्य अलंकार, काव्य अलंकार सूत्र, ध्वन्यालोक, रस गंगाधर। काव्य अलंकार जो है प्रकाशन वर्ष छठी शताब्दी पूर्वार्ध आचार्य भामह, काव्य अलंकार सूत्र आठवीं शताब्दी उत्तरार्ध आचार्य बामन, ध्वन्यालोक नौवीं शताब्दी उत्तरार्ध आचार्य आनंदवर्धन, रस गंगाधर सतारहवीं शताब्दी पूर्वार्ध आचार्य पंडित राज जगन्नाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? कामायनी एक पुनर्विचार उन्नीस सौ इकसठ, आलोचक गजानंद माधव मुक्तिबोध, छायावाद का पतन उन्नीस सौ अड़तालीस डॉक्टर देवराज, कविता के नए प्रतिमान उन्नीस सौ अठासठ डॉक्टर नामवर सिंह, नई कविता के प्रतिमान उन्नीस सौ सत्तावन आलोचक लक्ष्मीकांत वर्मा। ये जो इन्होंने क्वेश्चन पूछा था इसमें से कोई भी आंसर जो है सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा युगम संगत है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रानी केतकी की कहानी इंशा अल्लाह खां। दुखवा मैं कासे कहूँ मोर सजनी, कहानीकार आचार्य चतुरसेन शास्त्री, ताई विशंबरनाथ शर्मा कौशिक। ग्यारह वर्ष का समय रामचंद्र शुक्ल, रानी केतकी की कहानी इंशा अल्लाह खां, उसकी माँ बेचन शर्मा उग्र, हार की जीत सुदर्शन, ममता जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन उपन्यासों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। दिल्ली का दलाल, गुनाहों का देवता, अंतराल, भूले बिसरे चित्र। दिल्ली का दलाल जो है इसका उप, इसके जो उपन्यासकार हैं पांडे बेचन शर्मा उग्र, गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती, अंतराल मोहन राकेश, भूले बिसरे चित्र भगवती चरण वर्मा, अनाथ पत्नी भगवती प्रसाद वाजपेयी। धूप सा तन दीप सी मैं, मधुप गुनगुनाकर कह जाता, स्नेह निर्झर बह गया है, हाय मृत्यु का ऐसा अमर अपार्थिव पूजन। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। काव्य पंक्ति है धूप सा तन दीप सी मैं, पंक्तिकार हैं महादेवी वर्मा। धूप गुनगुनाकर कह जाता जयशंकर प्रसाद, स्नेह निर्झर बह गया निराला, हाय मृत्यु का ऐसा अमर अपार्थिव पूजन। पंक्ति है पंत जी की, आज के बिछुड़े न जाने कब मिलेंगे, नरेंद्र शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पत्रिकाओं को उनके संपादकों के साथ सुमेलित कीजिए। बाल बोधिनी, हंस, प्रतीक, कल्पना।
कवि वचन सुधा, हरीश मैगजीन, बाल बोधनी, इनके जो संपादक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। प्रकार मासिक, स्थान काशी और बनारस। हंस संपादक जो हैं इसके प्रेमचंद, प्रकार मासिक, स्थान बनारस। प्रतीक इसके जो संपादक हैं अज्ञेय, प्रकार द्विमासिक, स्थान इलाहाबाद। कल्पना संपादक जो हैं इसके आर्येंद्र शर्मा, प्रकार द्विमासिक, स्थान हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए मृगावती, मधुमालती, आखिरी कलाम, अनुराग बांसुरी। मृगावती जो है इसका प्रकाशन वर्ष 1503, रचनाकार कुतुबन। मधुमालती 1945, रचनाकार मंझन। आखिरी कलाम जायसी। अनुराग बांसुरी सतारह सौ चौसठ, रचनाकार नूर मोहम्मद। ज्ञानदीप 1619, रचनाकार शेख नबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन बोलियों को उनके बोली क्षेत्र से सुमेलित कीजिए। बांगुरू, भोजपुरी, कुमायूनी, खड़ी बोली। बांगुरी जो है, बांगुरू जो है इसका बोली क्षेत्र है रोहतक, भोजपुरी का छपरा, कुमायूनी अल्मोड़ा, खड़ी बोली का मेरठ, ब्रजभाषा अलीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन रचनाओं को उनकी लेखिकाओं के साथ सुमेलित कीजिए। आपका बंटी, पचपन खंबे लाल दीवारें, आवा और बेघर। आपका बंटी जो है उपन्यासकार हैं मन्नू भंडारी। पचपन खंबे लाल दीवारें उषा प्रियंवदा, आवा चित्रा मृदुगल, बेघर ममता कालिया, समय सरगम कृष्णा सोबती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। दोनों ओर प्रेम पलता है, धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, बीन भी हूँ मैं तुम्हारी रागिनी भी हूँ। काव्य पंक्ति है, दोनों ओर प्रेम पलता है, पंक्तिकार है मैथिली शरण गुप्त। धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध निराला, परहित सरिस धर्म नहीं भाई तुलसीदास, बीन भी हूँ मैं तुम्हारी रागिनी भी हूँ महादेवी वर्मा। मानव जीवन वेदी पर परिणय हो विरह मिलन का, दुख सुख दोनों नाचेंगे हैं खेल आंख के मन का। जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्दार्थो सहितो काव्यम तददोषो शब्दार्थो सगुणावली कृति पुनः क्वापि रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्द काव्यम काव्यम रसात्मक काव्यम।
वाक्य है शब्दार्थो सहितो काव्यम, आचार्य हैं भामह। नेक्स्ट है तद दोषो शब्दार्थो सगुणावनलंकृति पुनः क्वापि, आचार्य मम्मट। रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्द काव्यम, पंडित राज जगन्नाथ। वाक्यम रसात्मक काव्यम, विश्वनाथ। सहृदय हृदय हृदय हृदयाली शब्दार्थम में काव्य लक्षणम, आनंदवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सुमेलित कीजिए। विरेचन सिद्धांत, निर्व्यक्तिका निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत, रूपवाद, विखंडनवाद। विरेचन सिद्धांत के विचारक हैं अरस्तु। निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत जो है इसके विचारक हैं इलियट। रूपवाद के विचारक रूसो। विखंडनवाद के हैं जॉक देरेदा। और कल्पना के सिद्धांत, कल्पना का सिद्धांत इसके जो विचारक हैं कॉलरिज। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित गद्य अवतरण को ध्यानपूर्वक पढ़ें और उससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। श्रद्धा एक सामाजिक भाव है, इससे अपनी श्रद्धा के बदले में हम श्रद्धेय से अपने लिए कोई बात नहीं चाहते। श्रद्धा धारण करते हुए हम अपने मन को उस समाज में समझते हैं जिसके किसी अंश पर चाहे हम व्यष्टि रूप में इस उसके अंतर्गत न भी हो, जानबूझकर उसने कोई शुभ प्रभाव डाला। श्रद्धा स्वयं ऐसे कामों के प्रतिकार में होती है जिनका शुभ प्रभाव अकेले हम पर नहीं बल्कि सारे मनुष्य समाज पर पड़ सकता है। श्रद्धा एक ऐसी आनंदपूर्ण कृतज्ञता है जिसे हम केवल समाज में प्रतिनिधि रूप में प्रकट करते हैं। सदाचार पर श्रद्धा और अत्याचार पर क्रोध या घृणा प्रकट करने के लिए समाज ने प्रत्येक व्यक्ति के प्रतिनिधित्व प्रदान कर रखा है। यह काम उसने इतना भारी समझा है कि उसका भार सारे मनुष्यों को बांट दिया है, दो चार माननीय लोगों के ही सिर पर नहीं छोड़ रखा है। जिस समाज में सदाचार पर श्रद्धा और अत्याचार पर अत्याचार का क्रोध प्रकट करने के लिए जितने ही अधिक लोग तत्पर पाए जाएंगे उतना ही वह समाज जागृत समझा जाएगा। श्रद्धा की सामाजिक विशेषता एक ऐसी बात से समझ लीजिए कि हम श्रद्धा रखते हैं उस पर चाहते हैं कि और लोग भी श्रद्धा रखें, पर जिस पर हमारा प्रेम होता है उससे और दस पांच आदमी प्रेम रखें इसकी हमें परवाह क्या इच्छा ही नहीं होती, क्योंकि हम प्रिय पर लोभवश एक प्रकार का अनन्य अधिकार या इजारा चाहते हैं। श्रद्धालु अपने भाव में संसार को भी सम्मिलित करना चाहता है पर प्रेमी नहीं। क्वेश्चन है इसका उपयुक्त गद्य अवतरण का शीर्षक हो सकता है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, श्रद्धा का स्वरूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्रद्धा और प्रेम में क्या अंतर है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, श्रद्धा सामाजिक है और प्रेम व्यक्तिगत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रद्धा एक आनंदपूर्ण कृतज्ञता है क्योंकि इसका आंसर है डी, हम समाज के प्रतिनिधि के रूप में इसे प्रकट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश का निष्कर्ष है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, श्रद्धा एक सामाजिक भाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जागृत समाज का क्या लक्षण है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सदाचार पर श्रद्धा और अत्याचार पर क्रोध करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थापना और तर्कों को ध्यानपूर्वक पढ़कर बहुविकल्पी उत्तरों में से सही उत्तर का चयन करें। स्थापना दी गई है, साहित्य की साधना अखिल विश्व के साथ एकत्व अनुभव करने की साधना है। तर्क दिया है, साहित्य विश्व बंधुत्व की भावना को पुष्ट करता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ए और आर जो हैं दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थापना दी गई है, संत ना छाड़े सतई कोटिक मिले असंत, चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग। तर्क है, दुष्टों की संगति में संतों का स्वभाव बदल जाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ए सही और आर गलत है। जिस प्रकार चंदन के वृक्ष पर अनेकों विषैले सांप लिपटे रहते हैं, फिर भी वृक्ष पर कोई असर नहीं पड़ता, उसी प्रकार चाहे करोड़ों दुष्ट आत्माएं मिल जाएं, फिर भी एक साधु या सज्जन के गुणों को अवगुण में नहीं बदल सकते। दुष्टों की संगत में रहने पर भी संत अपने स्वभाव को नहीं छोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थापना दी गई है, अंग्रेजी पढ़ी के यद्यपि सदगुण होत प्रवीण, पे निज भाषा ज्ञान बिन रहत हीन को हीन। तर्क है, अंग्रेजी भाषा पढ़कर सभी लोग सम्मानित होते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ए और आर जो हैं दोनों गलत हैं। अंग्रेजी भाषा पढ़कर सभी लोग विद्वान हो जाते हैं, लेकिन अपनी भाषा में हीनता महसूस करते हैं। अपनी भाषा के ज्ञान के बिना कोई भी सम्मानित नहीं महसूस कर सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थापना दी गई है, भाषा संस्कृति की संवाहक होती है। तर्क दिया है, भाषा के बिना संस्कृति की कल्पना संभव नहीं है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ए और आर जो हैं दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थापना दी गई है, दलित की पीड़ा को दलित लेखक ही अभिव्यक्त कर सकता है। तर्क दिया है, सहानुभूति स्वानुभूति के स्तर तक नहीं पहुंच सकती। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ए और आर जो हैं दोनों सही है। ऐसा माना जाता है कि जिसके ऊपर कष्ट होता है वह उसकी अनुभूति ज़्यादा अच्छी तरह कर सकता है। दलित की पीड़ा को दलित लेखक अन्य लेखकों से अच्छा ही अभिव्यक्त कर सकता है, क्योंकि उसकी सहानुभूति और स्वानुभूति दोनों स्वतः की होगी। वह अपने आप को दूसरों से कहीं बेहतर समझ सकता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।